Hello everyone, Shiv Shakti channel में आप सभी का स्वागत है। आ, ये वीडियो फरवरी फुल मून के ऊपर रहेगी आ, क्योंकि आ, बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन इस टाइम हाई वाइब्रेशन में होंगी, कुछ बहुत ज़्यादा लो वाइब्रेशन में होंगी, कुछ ऐसी होंगी कि लो वाइब्रेशन में जा रही हैं फिर हाई वाइब्रेशन में आ रही हैं, या हाई वाइब्रेशन में है कुछ टाइम बाद आप लो वाइब्रेशन में आ रही हैं, और कुछ बिल्कुल ही हाई वाइब्रेशन में होंगी, ठीक है। वो डिवाइन फेमिनाइन जो आ, बिल्कुल हाई वाइब्रेशन में है, ऐसी डिवाइन फेमिनाइन कहीं ना कहीं फाइव डी में एंटर हो चुकी हैं। अब किसी तरीके का कोई ट्रिगर नहीं है, डीएम की एनर्जी अगर पिक हो रही है तो उसको लेकर बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हैं या अपने आप को सेपरेट फील नहीं कर रही हैं अपने डीएम से। इनर यूनियन आप फील कर रही हैं, डिवाइन यूनियन को आप फील कर रही हैं, आप बहुत ज़्यादा हाई वाइब्रेशन में हैं इस टाइम में, तो ये आपका एक पॉजिटिव साइन है, आप रीयूनियन के करीब हैं, ठीक है। और एक वीडियो जो मैंने बनाया था बाईस बाईस पोर्टल के ऊपर, ठीक है, वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप लोग उसे देख लीजिएगा, क्योंकि एनर्जीज वैसी ही रहने वाली हैं, क्योंकि बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन इस टाइम जिनको ये फील हो रहा है कि बिना बात के बहुत ज़्यादा रोना आ रहा है या डीएम को लेकर बहुत ज़्यादा रोना आ रहा है, लो वाइब्रेशन में जा रही हैं, ठीक है। एक रोना ऐसा होता है कि डीएम की एनर्जी पिक हुई, आप रोए और आप बिल्कुल ऐसे काम फील कर रहे हैं, रिलैक्स फील कर रहे हैं, ठीक है, तो ये डीएम की एनर्जी होती है। बट आप रो भी रहे हैं, परेशान भी हैं, फिर रोने के बाद आप लो में ही रह रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपकी एनर्जी है, आपको डीएम की क्रेविंग हो रही है, आप डीएम को चेज़ कर रहे हैं, राइट। तो अगर ऐसा हो रहा है आप उस वीडियो को सुनिएगा, क्योंकि इस टाइम आपके डीएनए एक्टिवेशन और ये लियो का फुल मून है जिसमें आप बहुत ज़्यादा पैशनेट, बहुत ही ज़्यादा फायर एनर्जी, एकदम से आपको ऐसा फील होगा बहुत बॉडी आपकी हीट हो रही है, आप एकदम से सामने वाले पर एक पावरफुल इफेक्ट छोड़ रहे हो। डीएफ की बात करें क्योंकि डीएफ इस टाइम करंट में, ठीक है, जो ये वो डिवाइन फेमिनाइन हैं जो काफ़ी टाइम से इनर वर्क कर रही हैं या खूब अच्छे से अपने आप को बैलेंस कर रखा है इनर वर्क करके, mentally, physically, emotionally, spiritually balance हो चुकी हैं, सेल्फ लव में है, अनकंडीशनल लव में है और ख़ुद पर ही ग्रोथ कर रही हैं। पता है कि डीएम बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, उनकी मिसिंग एनर्जी भी पिक हो रही है, कहीं ना कहीं आपको कांटेक्ट करने के बारे में भी सोच रहे हैं, क्योंकि डीएम और डीएफ का मोस्टली जो सेपरेशन होता है वो भी फुल मून या न्यू मून के आसपास होता है या फुल मून या न्यू न्यू मून के दिन ही होता है। और रीयूनियन भी ऐसे ही होता है, या तो फुल मून आपका होगा या न्यू मून होगा या उस दिन आपका सेपरेशन भी हो जाता है। सेपरेशन उन लोगों का होगा जो अभी अभी जर्नी में आए हैं, जिनका 2022 हाँ मैं अवेकनिंग हुआ है या आपका अवेकनिंग तो काफ़ी टाइम से हो गया है बट आप अपने इशू और ब्लॉकेज पर वर्क नहीं कर रहे हो, कहीं ना कहीं डीएम पर ही स्टक हो, डीएम के बारे में ही सोच रहे हो, खुद पर ग्रोथ नहीं कर रहे हो, तो यहाँ डिवाइन की एनर्जी से आपको एक ऐसा पुश मिलेगा जहाँ से आपकी निगेटिविटी रिलीज़ होगी। बिन बात को आपको बहुत ज़्यादा रोना आएगा, ठीक है, आप बहुत ज़्यादा लो फील करोगे। यहाँ परमानेंटली कुछ इशू और ब्लॉकेज ऐसे होंगे जो आपके डिवाइन की एनर्जी के थ्रू रिलीज़ किए जाएंगे, क्योंकि आ, कुछ ऐसे इशू ब्लॉकेज होते हैं जो हमें नहीं पता होता है कि ये कैसे हील होना है, तो वो डिवाइन की एनर्जी, कॉस्मिक एनर्जी आपकी बॉडी में एंटर करके उन सब चीज़ों को हील करती है। बट ये तभी होता है जब आप खुद पर एफर्ट डाल रहे होते हो, ऐसा नहीं हाथ पर हाथ रखकर बैठे हो डिवाइन मैजिक हो जाएगा और सब कुछ ठीक हो जाएगा, ठीक है, ऐसा नहीं है। बहुत से डिवाइन का, डिवाइन फेमिनाइन का मैसेज आ रहा था कि डियर तो मैरिज कर रहे हैं तो अब मेरा इनर वर्क करने से क्या फ़ायदा। डियर, ये जर्नी आपको मिली है, आपको इनर वर्क करना ही होगा। वो अगर कहीं जा रहे हैं तो डिवाइन की मर्जी से ही जा रहे हैं, बट आप उनको ब्लेम कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं डियर डिवाइन को ब्लेम कर रहे हैं, आप अपने डीएम को ब्लेम कर रहे हैं, मतलब अपने आप को ही ब्लेम कर रहे हैं, ठीक है। ये डिवाइन प्लानिंग है, उनका कोई ना कोई कर्मा है, वो वहाँ उन्हें रिलीज़ करना ही होगा, उन्हें जाना ही होगा। बट जैसे जैसे आप वर्क करती जाएंगे उनका कर्मा रिलीज़ होगा, वो उस रिलेशनशिप में जो भी कर्मा लिखवा कर लाए हैं वो रिलीज़ होकर आप देखेंगे आपका रीयूनियन हो गया है, ठीक है। बट होगा ये तभी जब आप वर्क करेंगे, वरना आप ऐसे ही सोचते रहेंगे, लो में रहेंगे तो कुछ नहीं होने वाला है। डिवाइन को सरेंडर कीजिए और अपना इनर वर्क करते रहिए, ठीक है। यहाँ आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है कि वो तो मैरिज कर रहे हैं, अब मैं कैसे इनर वर्क करूँ, मेरा तो इनर वर्क में मन ही नहीं लग रहा है, मेरा ध्यान उधर ही जा रहा है। तो आप कहीं ना कहीं खुद की ही जर्नी को डिले कर रहे हैं, अपने ही यूनियन को डिले कर रहे हैं। वर्क आपको अपने आप पर ही करना होगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर डिवाइन मस्कुलाइन की एनर्जी की, जो फुल मून पर बहुत ही ज़्यादा जो डिवाइन फेमिनाइन इमोशनली बैलेंस्ड है, ठीक है, रोना धोना नहीं है और इतना ज़्यादा स्ट्रांग हो गई हैं, जो छोटी छोटी बातों पर रो जाती थी या लोग बहुत ही ज़्यादा आपके इमोशंस का फ़ायदा उठा जा उठा लेते थे, ठीक है, बहुत ज़्यादा इमोशनली वीक थी। बट अब आपने इतना अच्छा इनर वर्क करके खुद को हील कर लिया है कि अब आप छोटी छोटी बातों पर नहीं रोते हैं, अनहेल्दी बातों पर नहीं रोते हैं। कुछ जहाँ पे ऐसे मोमेंट होते हैं जहाँ पे हर कोई इमोशनल हो जाता है, ठीक है, वो अलग चीज़ होती है। बट आपका ऐसा नहीं रह गया किसी ने आपसे बात कुछ भी कह दिया आप रोने लगे कोने में जाकर, नहीं, ऐसा नहीं है अब डिवाइन फेमिनाइन के साथ। ये वो डिवाइन फेमिनाइन है, मैं पहले बता चुकी हूँ, जिन्होंने बहुत अच्छे से अपने आप पर वर्क किया है और खुद पर एफर्ट डाला है, ठीक है, सेल्फ ग्रोथ बहुत अच्छे से की है।
और ऐसे डिवाइन मैस्कुलाइन अब डीएफ के लिए बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा रो रहे हैं, बहुत ज़्यादा उनकी इमोशनल पर्जिंग हो रही है, सोल पर्जिंग हो रही है, सोल क्राइंग डीएम की बहुत ज़्यादा हो रही है। आपको उनको मिस करके एकदम से रोना आ गया है, बहुत ज़्यादा रो रहे हो, उसके बाद आप बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील कर रहे हो, अच्छा फील कर रहे हो, then समझ जाइए ये आपके डीएम की एनर्जी है जो आपको इस टाइम बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, इमोशनली बहुत ज़्यादा डीएफ को लेकर इम्बैलेंस हैं कि कहीं से भी आपसे बात हो जाए, आप कांटेक्ट कर दो, आपका मैसेज आ जाए, बट आप, बट आपको यहाँ बिल्कुल नहीं करना है ऐसा, ठीक है, क्योंकि इस टाइम डिवाइन मैस्कुलाइन की एनर्जी बहुत ज़्यादा हाई है और वही आपको कांटेक्ट करेंगे ही करेंगे, क्योंकि ये डिवाइन प्लान है, डिवाइन इंटरवेंशन भी है। और जो एनर्जी मुझे पिक हो रही है तो यिन यांग का साइन बहुत ज़्यादा दिखना, आपको ब्लैक एंड वाइट कॉम्बिनेशन में बहुत ज़्यादा दिखना, या ऐसे एनिमल जो ब्लैक एंड वाइट में हैं, या ऐसे कपल्स साथ में दिखना जो बहुत ही ज़्यादा खुश हैं, हैप्पी हैं, या ऐसे एनिमल्स के कपल साथ में दिखना, या आपको हार्ट चक्रा बैलेंस का साइन बहुत ज़्यादा दिखना, ठीक है। और आपको ऐसे साइन दिख सकते हैं जो ब्लैक एंड वाइट एक कॉम्बिनेशन में हो, ठीक है, बैलेंस को दिखा रहा हो, बैलेंस को शो कर रहा है, क्योंकि आपके इनर डीएमडीएफ भी कहीं ना कहीं बैलेंस हो चुके हैं, आपका इनर इनर यूनियन हो चुका है। और ये फुल मून उन लोगों के लिए, आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छा एक रिजल्ट लेकर आ रहा है, क्योंकि आप जानते हैं बाईस बाईस पोर्टल है, रीयूनियन को शो करता है। इस पर मैंने बाईस बाईस एंजल नंबर पे भी वीडियो बनाया है, अगर आप देखना चाहते हैं तो वो देख सकते हैं। आ, साथ ही साथ ये हार्मनी, बैलेंस, फेमिनाइन एनर्जी को शो करता है, लव को शो करता है, रोमांस को शो करता है, ठीक है, स्पेशली फेमिनाइन एनर्जी को शो करता है। अगर आप में और आपके काउंटर पार्ट के अंदर फेमिनाइन एनर्जी इम्बैलेंस होगी तो वो डिवाइन के द्वारा ट्रिगर की जाएगी और आप उस पर वर्क करेंगे ही करेंगे, ठीक है। जो अगर कोई भी निगेटिविटी अभी भी सप्रेस है तो वो यहाँ सरफेस पर आकर रिलीज़ होगी, ठीक है। बट मुझे डिवाइन फेमिनाइन की बहुत बैलेंस एनर्जी यहाँ पर पिक हो रही है। इमोशनली बहुत ज़्यादा बैलेंस है, फेमिनाइन एनर्जी भी काफ़ी बैलेंस है, क्योंकि अनकंडीशनल लव दे रही है, सेल्फ लव कर रही है, फॉरगिवनेस की एनर्जी में है, सरेंडर की एनर्जी में है। तो अब आपके डीएम जो है उनकी फेमिनाइन एनर्जी बैलेंस हो रही है, और जब जब फेमिनाइन एनर्जी एक्टिवेट होती है, बैलेंस होती है, तब डीएम अपनी डीएफ को चाह कर भी इग्नोर नहीं कर पाते हैं, अवॉइड नहीं कर पाते हैं, क्योंकि फेमिनाइन एनर्जी डायरेक्ट यूनिवर्स से कनेक्ट होती है। और डीएम की जब फेमिनाइन एनर्जी एक्टिवेट होती है तो वो यूनिवर्स से कनेक्ट होने लगते हैं, स्पिरिचुअल होना स्टार्ट कर देते हैं, स्पिरिचुअल बुक्स पढ़ना स्टार्ट हो जाते, स्पिरिचुअल बुक्स पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं, मंदिर आना जाना स्टार्ट कर देते हैं, या धार्मिक चीज़ों में उनका मन लगना स्टार्ट मन लगने लगता है।
उनको पता भी नहीं होता है कि वो ट्विन फ्लेम जर्नी में है, बट कुछ लोगों को पता भी होता है कि वो ट्विन फ्लेम जर्नी में है, उन्हें कंफर्मेशन भी मिल जाता है, वीडियोस पॉपअप होने लगती हैं उनके आगे, या कहीं ना कहीं टैरो कार्ड रीडिंग लेने लगते हैं, कुछ ना कुछ वो भी ऐसा करने लगते हैं जो फेमनाइन करती है अपनी जर्नी में, ठीक है। और कल मुझे एक चैनलिंग हुई थी जिसमें डिवाइन मैस्कुलाइन अपनी डिवाइन फेमनाइन को बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं, अनकंडीशनल लव दे रहे हैं, केयरिंग बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, जो मेरे कानों से, मैं कानों से सुन रही थी, आंखों से देख रही थी कि इतना स्ट्रॉन्ग आप लोगों का बॉन्ड होता जा रहा है, ठीक है। आपको अभी नहीं दिख रहा है बट आप देखेंगे आ, ये अप्रैल जो नवरात्रि आ रही है, यहाँ बहुत से रियूनियन होंगे और बहुत से लोग जो अभी अपनी जर्नी में काफ़ी पीछे हैं उनकी यहाँ पर निगेटिविटी काफ़ी रिलीज़ होगी, बहुत ज़्यादा पर्जिंग होगी, ठीक है। ये मार्च का महीना उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा जिनकी अवेकनिंग अभी अभी हुई है, राइट। क्योंकि यहाँ पे आपके बहुत सारे issues, blockage, suppress energy automatically surface पर आकर रिलीज़ की जाएगी, जहाँ आपको पता भी नहीं होगा कि ये मेरा इशू है या मैंने इस पर वर्क ही नहीं किया था और ये तो बहुत पहले एनर्जी थी, ओल्ड एनर्जीज यहाँ सरफेस पर आकर रिलीज़ होंगी, ओल्ड मेमोरीज बहुत ज़्यादा आपके माइंड में आएंगी। आप बहुत ज़्यादा कुछ चीज़ों को लेकर रोना रोना धोना आपका होगा, चाहे वो बचपन की बातें हों, चाहे अपने मम्मी पापा को लेकर आपको रोना आ जाए, या मम्मी पापा ने कुछ आपसे कहा या किसी ने आपको हर्ट कर दिया, आप उन सब चीज़ों को लेकर नहीं भी रोना चाहोगे बट वो अंदर से सरफेस पर आएंगी और आपको वो एज आ रोकर आपको या तो रिलीज़ कराई जाएंगी या तो आप किसी ना किसी तरीके से उस एनर्जी को अपने अंदर से रिलीज़ करोगे, ठीक है। डिवाइन आपको इस पर बहुत सारी आपको गाइडेंस भी यहाँ पर मिलेगी, आपको अवेयरनेस की एनर्जी में रहना ही रहना है। और ये फुल मून दोनों तरफ एक पावरफुल इफेक्ट डालेगा ही डायना। कोई भी फुल फुल मून आता है या न्यू मून आता है या पोर्टल आता है तो ऐसा नहीं होता कि डीएफ के ऊपर ही इसका इफेक्ट पड़ता है, डीएम के ऊपर भी बहुत पावरफुल इफेक्ट पड़ता है। जितना डीएफ के ऊपर पड़ता है उतना डीएम के ऊपर भी पड़ता ही पड़ता है। बट आपके बीच में एक सेपरेशन क्रिएट कर दिया जाता है कि एक दीवार खड़ी कर दी जाती है कि आप उधर नहीं देख सकते, आपके डीएम इधर नहीं देख सकते, ठीक है। और आप इस बात में अगर स्टक रह जाते हो, परेशान रह जाते हो, तो आपकी जर्नी कहीं ना कहीं डिले हो जाती है। और जो आपके बीच ये दीवार खड़ी हुई है या जो ये सेपरेशन क्रिएट किया गया है डिवाइन के थ्रू ही क्रिएट किया गया है। डिवाइन जब देखेगा कि आप बैलेंस हो चुके हो, आपकी आप खुद को मेंटली प्रिपेयर कर चुके हो रीयूनियन के लिए, आप मेंटली प्रिपेयर हो चुके हो, ठीक है, बहुत ज़्यादा आपके अंदर फियर नहीं रह गया है। पहले छोटी छोटी बातों से आप बहुत ज़्यादा डरते थे, आप फिजिकली बैलेंस हो चुके हो, इमोशनली बैलेंस हो चुके हो, अपनी बॉडी को लेकर आप कॉन्फिडेंट में नहीं थे या अपनी बॉडी को ही आप ब्लेम करते रहते थे या लोगों से कंपेयर करते थे या अपने आप को यूनिक नहीं समझते थे, अपने आप को बेस्ट नहीं समझ समझते थे। बट अब ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप ऐसा लगता है कि आपसे अच्छा कोई है ही नहीं दुनिया में, आप बेस्ट हो। एक एनर्जी ऐसी आपके अंदर आ जाती है, बूस्ट हो जाती है एनर्जी, ठीक है।
तो ये कॉन्फिडेंट को शो करती है। आप मेंटली इमोशनली भी बहुत ज़्यादा बैलेंस हो गए हो, आपको अब कि लोगों की बातों से फ़र्क नहीं पड़ता है, लोगों की बातों से ट्रिगर नहीं होते हो। ये सब चीज़ें आपका फुल मून हो गया, न्यू मून हो गया, वहीं पर आपका एक तरीके से टेस्ट भी होता है, एनर्जीज भी बहुत ज़्यादा हाई होती हैं। अगर आपने वर्क किया है तो हाई रहेगी, वर्क नहीं किया है या अभी भी कुछ भी आपके अंदर बाकी रह गया है तो कॉस्मिक एनर्जीज से वो सब सरफेस पर आकर रिलीज़ होता है, ठीक है। तो जो डिवाइन फेमिनाइन बहुत ज़्यादा हाई वाइब्रेशन है, फुल मून से पहले भी आपको ट्रिगर नहीं हुआ या इम्बैलेंस नहीं हुआ, या फुल मून के दो चार दिन बाद भी या वन वीक तक आप नहीं ट्रिगर हुए, इम्बैलेंस नहीं हुए तो, और आज भी आप बैलेंस हो तो आप बैलेंस हो, ठीक है। बट अगर आप दो तीन दिन पहले बहुत इम्बैलेंस थे, अब बैलेंस हो या अभी भी बैलेंस हो और आगे जाकर इम्बैलेंस हो जाते हो, तो कुछ ना कुछ अभी आपके अंदर बाकी है, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है और ये भी हो सकता है कि ट्रिगर तो हो रहे हो, इम्बैलेंस हो रहे हो, बट अब आपको संभालना आ गया है खुद को बहुत अच्छे से। अब आप ट्रिगर उस तरीके से ट्रिगर नहीं होते हो। कोई इशू है उसको दो चार दिन नहीं, आपको बहुत टाइम लग जाता था हील करने में या समझ में ही नहीं आता था मैं क्या करूँ कैसे करूँ। अब आप बहुत जल्दी चीज़ों को समझने लगे हो और उन चीज़ों से खुद को निकालने में बहुत ज़्यादा माहिर हो गए हो। ये स्पेशली डिवाइन फेमिनाइन के लिए है। तो आप समझ जाइए, आप अच्छे से वर्क कर रहे हो खुद पर और आपका इनर वर्क भी काफ़ी अच्छा चल रहा है, ठीक है। तो ये टाइम अगर आपकी बहुत ज़्यादा रोना आ रहा है, आप रो लीजिए, जितना आपकी निगेटिविटी रिलीज़ हो रही है कर दीजिए, बट आपको डीएम को पर स्टक नहीं रहना है, ठीक है। आपको अपनी जर्नी डिवाइन को सरेंडर करनी है, let go करना है और खुद पर फोकस होना है। ये उनके लिए है जो डीएफ कह रही हैं बार बार कि डीएम की मैरिज हो गई है। आप होने दीजिए, जाने दीजिए, उनका एक कर्मा है, ठीक है, आना उनको आपके पास ही है। तो यहाँ आपको इम्बैलेंस नहीं रहना है, लो एनर्जी में नहीं रहना है, अपने आप पर फोकस कीजिए, अपने आप पर वर्क कीजिए, ठीक है। तो ये थी आज की फुल मून की एनर्जी जो है, और ये आपका बाईस बाईस अभी पोर्टल आएगा। ये पूरा फैब्री बहुत सी लोगों की इमोशनल पर्जिंग और सोल पर्जिंग हद से ज़्यादा होगी। डीएनए एक्टिवेशन, डीएनए की एनर्जी जो आप में ब्लड सेल्स जो आपके बहुत ही ज़्यादा जंक डीएनए है या बहुत ज़्यादा आपके पेरेंट्स की निगेटिविटी है, तो उनके बीच की निगेटिविटी रिलीज़ होगी, उनके बीच फाइट हो सकती है। आपको अचानक से गुस्सा आ सकता है क्योंकि ये फायर फुल मून है, ठीक है। अगर आप इम्बैलेंस हो तो ये चीज़ें आपके साथ हो सकती हैं, तो आपको ये शांति से अपना इनर वर्क करना है। और जिनके साथ ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, आपकी चारों दिशाएँ जहां आपको दिख रहा है पूरा बैलेंस हो, फैमिली में भी हैप्पीनेस है, आप भी हैप्पी हो, अबंडेंस है, ग्रोथ हो रही है, ठीक है। मनी आपका जो बहुत ही ज़्यादा मनी को लेकर परेशान थे या जॉब को लेकर परेशान थे, करियर को लेकर परेशान थे, किसी भी चीज़ को लेकर परेशान थे, वो चीज़ें यहाँ पर आ, आपको लगेगा कि बैलेंस हो रही हैं और ये होना ही होना है, ठीक है।
क्योंकि ये टू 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 का पोर्टल बहुत ही पावरफुल होता है, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव होता है, पर होगा उन्हीं के लिए जिन्होंने बहुत अच्छे से अपने आप पर वर्क किया होगा, ठीक है। तो ये थी फुल मून की एनर्जी। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। और जो बाईस बाईस पोर्टल पे मैंने एक वीडियो बनाया था आ, पिछले साल, वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप लोग उसको देख लीजिएगा, आप लोगों को समझ में आ जाएगा, ठीक है।